नमस्कार, ए वाई media news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Dushyant. इस वक्त हम मौजूद है दिल्ली के यमुना में, जहां पर आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों पहले भी दिल्ली सरकार यही कह रही थी कि यमुना में पानी नहीं छोड़ा जा रहा हरियाणा की तरफ से, जिससे कि दिल्ली में जो है पानी का संकट खड़ा होने वाला है। वैसे आपको बता दें कि पिछले एक महीने से यमुना सूखी पड़ी थी। दिल्ली सरकार भी कहीं ना कहीं आरोप लगा रही थी कि यमुना में पिछले पैंसठ साल बाद इस तरह का देखने को मिला है, क्योंकि यमुना में पानी नहीं था। लेकिन अब इन दिनों बरसात शुरू हो गई है, कहीं ना कहीं पंजाब और हरियाणा में भी बरसात काफ़ी होने लगी है, जहाँ का जो पानी है वो अब दिल्ली की यमुना में आपको दिखाई देने लगा है। ऐसे में आपको तस्वीरें दिखाना चाहेंगे साफ तौर पर कि ये वही यमुना है जो कि कुछ दिन पहले सूखी हुई थी, काफ़ी दूर यहाँ पर पानी था। आप देख सकते हैं जो सामने जो पोल नज़र आ रहा है आपको बिजली के, तो वहाँ पर पानी था, केवल नाम मात्र का पानी था पिछले कुछ दिन पहले। लेकिन अब जब दो दिन से बरसात होने लगी है, पंजाब और हरियाणा में भी बरसात हुई है, तो कहीं ना कहीं यमुना का जलस्तर अब बढ़ने लगा है, क्योंकि सीधा साधा सबूत जो है वो यहीं पे देखने को मिलता है, क्योंकि पंजाब और हरियाणा में जब बारिश होती है तो वहाँ जब पानी ओवरफ्लो हो जाता है तो उस पानी को इस यमुना में छोड़ा जाता है, जो कि दिल्ली वासियों के लिए कहीं ना कहीं फ़ायदा पहुँचाता है। तो ऐसे में दिल्ली सरकार ने भी इसी तिगीपुर घाट पे, अलीपुर के इस तिगीपुर घाट पे जो है पायलट प्रोजेक्ट बनाया था, जो कि काफ़ी कई करोड़ों की लागत से इस पायलट प्रोजेक्ट को तैयार किया गया था। जबकि इसमें यही बताया गया था कि जब भी यमुना में पीछे से पानी आएगा तो उस पानी को इस पायलट प्रोजेक्ट में छोड़ा जाएगा, जो कि दिल्ली की जनता को कहीं ना कहीं फ़ायदा पहुंचाएगा। क्योंकि इस पायलट प्रोजेक्ट में पानी छोड़ने का मतलब यही होता था कि जो पानी है वो ज़मीन के नीचे जाएगा, क्योंकि इसमें दो दो मीटर के गहरे गड्ढे खोदे गए थे ताकि जो पानी है वो तेज़ी से नीचे धरती ज़मीन में जाए और यहाँ का जो वाटर लेवल है वो कहीं ना कहीं बढ़ा है। लेकिन अब यमुना में भी पानी आ चुका है, लेकिन इस पानी को बताया जा रहा है कि कल दोपहर से ये पानी यमुना में आना शुरू हो चुका था, लेकिन इस पायलट प्रोजेक्ट में अभी तक इस पानी को नहीं छोड़ा गया है। लेकिन ये पानी सीधा वजीराबाद और दिल्ली को पार करता ही निकल जाएगा, लेकिन इस पायलट प्रोजेक्ट में अभी तक कोई भी किसी भी तरह का कोई पानी नहीं छोड़ा गया है। फिलहाल देखने वाली बात यही है कि जब इस पायलट प्रोजेक्ट को इसीलिए तैयार किया गया था, जब भी यमुना में पानी आएगा तो इस पानी को इसमें छोड़ा जाए, लेकिन इसमें अभी तक किसी भी तरह का कोई भी पानी नहीं छोड़ा गया, ना ही यहाँ पर कोई प्रशासन की तरफ से कोई भी आला अधिकारी नज़र आ रहे हैं, क्योंकि उनके भी संज्ञान में है कि जब पानी छोड़ा जाता है हरियाणा की तरफ से या फिर यमुना में जब जलस्तर बढ़ता है तो अधिकारी को भी ये मैसेज मिलता है कि इस तरह का जो पानी है वो यमुना में छोड़ा गया है, लेकिन इस पानी को कहीं ना कहीं अब स्टोर करा जाए। लेकिन इस तरह का जो स्टोरेज के लिए ये जो पायलट प्रोजेक्ट बनाया था, लेकिन यहाँ पर अभी तक किसी भी तरह का कोई भी पानी नहीं छोड़ा गया। फिलहाल इस बढ़ते पानी को देखते हुए यहाँ के डीएम जो है उन्होंने भी कहीं ना कहीं अपना प्रशासन जो है सिविल डिफेंस के जो वॉलेंटियर है वो भी कहीं ना कहीं इसी यमुना पुश्ते पर तैनात कर दिया गया, जिसकी वजह से जो अन्य अधिक जो लोग हैं वो इस यमुना की तरफ ना जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं आने वाले एक दो दिन में भी बाढ़ का खतरा जो है वो लगातार बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से जो अन्य लोग जो लोग हैं वो यमुना से दूर है, क्योंकि यमुना में लगातार पानी बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में अब शुरुआत हो चुकी है पानी बढ़ने की, लेकिन उसी का निरीक्षण करते हुए स्थानीय जो एस एच ओ है अलीपुर एस एच ओ, वो भी खुद इस दौरा करने के लिए आए थे। उन्होंने भी, हमने भी रास्ते में उनको रुकवा कर यही जानकारी ली थी कि पानी का जलस्तर कितना बढ़ा हुआ है। हालांकि उन्होंने भी यही बताया कि जो यमुना का जलस्तर वो लगातार बढ़ रहा है। हमने भी अपने जो सिपाही है वो भी कहीं ना कहीं राउंड पर लगा दिए ताकि कोई भी अज्ञात व्यक्ति यमुना की तरफ ना जाए, क्योंकि इन दिनों यमुना में डूबने का काफ़ी खतरा होता है, जिसकी वजह से जो है प्रशासन पहले ही अलर्ट कर दिया जाता है, जिसकी वजह से कोई भी बड़ा हादसा ना हो देखने को मिले। फिलहाल देखते रहिए हमारे ए वाई media news के लिए Dushyant सैन की रिपोर्ट।